तुटुक विलेज से वाप से निकलते हुए और तुट विलेज से आगे था थांग विलेज जो आर्मी वालों ने आगे नहीं पहुंच नहीं दिया अब यहां से वाप से पहुचने का विचार है देखके कहां तक पहुचते हैं और जो यहां तक पहुचने का टाइम लगा हमें तुर्टू विलेज तक लेशे वो लगए तकरीबन आठ गंटे अब आग अगर आप गाड़ी शाते हैं तो 6 गंटे लग जाते भाई की दो गंट एक श्टा लगते है यह जो इसकी नुपरा वैली के आगे आई तहरा शार श्टाएं और यह लेशन नौर्थ में नौर्थ की तरफ है और 7 जो है यह रीवर शोग नदी है एक है नुबरा रीवर, वो पहना भी की तरफ शाथे है, और ये जितना भी है ये जो धूनों ये रीवरम की साथ-साथ, नुबरा बैली बोली जाती है, यहाँ एक्टिविटी जो है, वो मेर्न है, फुन्दर ओर दिख्स, कित ओर तुर्तुक है जो आपके देखे लिया, और आगे एक बार यहां आओगे तो बार बार मन्द करेगा गूमने का ना यहां ज़्यादा ट्रैफिक है ना और कुछ साथ में सुन्दर चाड़ना उपर पाड़ों से फिर बरफ के इंगल के आती है बिल्कुल दूद की तरह लगता है और यह निच्चे जाके शोक नदी में मिल जाता है शोक नदी का पानी है वह मट्यला कलर का है जो जरने का पानी बिल्कुल सप्पेद और यह बहुत धंग गाउं आप पहुंच गए है बहुत धंग गाउं के बाद आएगा हुंदर और बोदंग में दोनों तरफ में गेवों काटके सुका रख था है जो गेवों हुए वो तुर्टु विलेज में थ्रेशर देखने को मिला था यहां कोई थ्रेशर वोगरा नहीं दिखाई दिया बोदंगाओं में ज्यादा तर यहां लोग मैंनती बहुत हैं गेवों काटते सरसों भी थी वो भी काटने लगे था खुद काटके सुका देतें इसको फिर यह निकाल के इसको भूशे को चात पर रख लेते हैं बैसों को यह इकलाते गाई बैस को और यहां के जो स्कूल वगरा हो आर्मी ने बना रखा है ज्यादा पडेली के इंचान नहीं है मैंती ज्यादा है पाड़ों के खोद के गेवों बोना चर्शों लगाना अभी नुच्छाय महीने में पूरा अपना राशन त्यार कर लेते हैं आपकी कि आप यहां ज्यादा टूरिस्ट नहीं पहुंच पाए नहीं का रोज्खार्ड में तो यही है टूरिस्ट अपर दिर्ब रहते हैं जो यहां रूम है वे गैस्ट आुस मिल जाते है ब्यशिनकेंप मिल जातार ब्रजट हाउस मिल जातार रिज utiliser बर्यूट मिल जात तब जातर लोग हों स्टेई करते हैं और इस साइडों में शेव के बाग भी था और स्कूल है आर्मी ने बनाया बहुत अंगा हुई है यह देखी सब्सक्राइब है यह स्कूल है आर्मी यहां बहुत एल्प करते हैं गाउन वालों की शोक निद्दी के साथ साथ गाउन बशे हैं जहां उपर से पाड़ों से पाड़ी जरनात्ता वहीं गाउन बशे हुए और तुटु विलेज और थांग विलेज से आग गए है शियाचीन बोडर पाकिस्तान का अब यह लोकान भाई आएगी आर्मी की अब वहां साइड में लगाने पड़ेगी गाईडिक बाई और जो नुब्रवैली है यहां हुंदर में परकल सार्थ है जो वहां एटीवी राइड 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 जाती है एटीवी राइड जो यह टीवी राइड की में बता रहता है यह टीवी राइड है जो उसके पंदरा मिंट की होती है और उसका चार्ज है जो उसके बारा सुरुपे लेते हैं पंदरा मिंट की अंदर में आर्मी का बना हुआ पुल है कच्छा पुल है यहां जितने भी पुल है लंबे लंबे दूरी के जो सारे आर्मी ने बनाई हुए है अब पहले आगे से गाड़ी आएगी तब तक रुखे रहो दूसरा एक ही विकल एक टाइम पे निकलता है शोक लेदी है इस दौनों तरफ वो पर पाड़ सामने अब हंदर पहुच गया हम हंदर में यहां कैमल राइड कराई जाथी है कैमल सफारी और जो यहां हंदर की पैचान है यहां सपेद रेत है जमीन पर फैला हुआ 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 है वडिया हुआ हुआ है उन्दर में आप कैमल सवारी कर सकते हैं यहांके है अ कि यह दिन में दो बार कैमल राइड कराई जाती है यह राइड पंदरा मिञ्ट के लीज़ा होती है और इसका फेर सवारी भी होती है जिसकी पता आप वहां जाके लगा सकते हैं और जो रहा ये टीवी राइड है ये टीवी राइड बताई थी मैंने आपको ये भी 15 मिट के कराई जाती है और इसका जो चार जो 12 रुपे फीस है और खल्शार में 15 रुपे फीस है दिखने बड़ा सुंदर है उंदर गई यहां सपेद रेत के बीच दोन तरफ बना हुआ ये और हर्याली पार्क की तरह है एटीवी राइड का जो है में या तो खुद भी कर सकते हैं कपल हो ये जो नुब्रबैली ये उंदर में उंदर को लेका रेकिस्तान भी बोला जाता है और ये अपना तीरेंदाजी करती हुए बच्चे बढ़िया गुर्ड निशाना मैं बता रहा था यहां उंदर में एक और है खाश्या तो उंदर में आर्मी के कैपिटल कैम्प भी है अगर आपको तवियत खराब होती है या आपको चैक अप करवाना करवा सकते हैं यहां चैक अप है और दवाया सब फ्री है आर्मी के तरफ से और यह जो पाड़ों से बरफ का पानी पिवल गया रहा उसमें इंज्वाई करते हुए यह अपने अरियाना के लोग है आगे बच्चे हैं वह सनान कर रहे हैं फूल एक्टिविटी है नुब्रमेली में यह सब उंदर दिक्षित है जो यह पाड़ों से पानी जो फिसल के आ रहा है और जो साइड में राइट साइड में है यह तुक तुक की तरफ चला जबता है और लाइफ्ट साइड में दिस्कित की तरफ चला जबता है और राइट साइड में थोड़ा पीछे जाते हैं वहीं हो इस्पिटल भी आयर्मी का कभी यहां वो तो तवियत खराब हो जाए तो उंदर में ही है और जो यहां पैट्रोल पंप है तुर्टुक से यहां तक एक तो खलसार चोप पे है और दूसरा दिस्कित में है तक्रीबन तुर्टुक विलेज सो किलोमेटर पड़ता है असी असी नबब पड़ता है वहां तक है लोग तेल बाइक से या कैन से लिए जाते हैं एक्स्ट्रा और यह हम दिस्कित मोनिस्ट्री पहुंच गया है में गेटी उनका प्रतिबा भी है पहले वह देखेंगे फिर मोनिस्ट्री जाएंगे यहां से राइड साइड जाएंगे तो मोनिस्ट्री है और हम सी देनी के लिए मैंत्री बोदा प्रतिबा है वह देखेंगे उपर जागे और यहां राइड करना का भी अपना अलग मज़ा है और एक राइडर के इच्छा होती है अब ले लद्दा गूं में पूरा एरिया देखें नुब्रा वैली कि हम पहुंच गे हैं मैं त्री बोद्दा की परतिबाई और इसके नीचे दिखेंगे दूब्रा वैली पुरी दिखाई परती है जेकिस्तान है पुरा ले लद्दा का पुर्दा कारीगरी कर रखें त्रास रखें कारीगरों में बहुत सुन्दर है अब मंदर मुझे से कोष्टी वैसे ही है त्यार उत्रप में पाहड़ों से गिरा हुआ नुब्रा वैली उचे-उचे पाहड़ पाहड़ों के परफ और सामने वो मोनिस्ट्री है दिस्कित मैंनों मोनिस्ट्री और ही मैत्रिक पुद्दा की परतिवा कितीन सो पसास साल पुरानी है मोनिस्ट्री यह यह भी नुब्रा मैली में दिस्कित में है सामने मोनिस्ट्री यह भी टाइम नहीं है मोनिस्ट्री देखनेगा फिर कभी आएंगे जब देखेंगे अब पैना में पहुंचते-पहुंचते शाम हो जाएगी और निच्छे दिस्ट्रिक विलेज की कारियाली दिखाई देते हुए और सामने रेकिस्तान यह मोनिस्ट्री और यह मैत्री गोद्दागे निच्छे जो फूरा नुब्रा वैली को देख सकते हो इसके निच्छे है दिस्कित और इसके पीछे है उन्दर जिसकी पैचन जमीन पर फैले वो सपेद रेट से किजा सकती है है मंद्सर सेल्प लेट ते वह भी ने बाई बैठ गया है बुद्दा के चर्णों में जैसे हमारे मंद्रों में गंटी बजाना सुब माना जाता है वैसे यहां यह बैल भूमाने से सुब माना जाता है मंद्सर और विन्हें आग गुमाते हुए अलगी एक्सपेरिंस मिला यह भी करने से साथ में हमारा भी ग्राउंड पूरा अगर बैल का यहां जो बहुत दिस लोगों वह बोले शुब माना जाता है इसलिए ग्राउंड लगाया और यह इच्छे देख सकते हैं आप पूरा सुन्दर नजारा उपर ड्रोन दिखाई दे रहा था है यहां गाएं कम भी दिखाई देती हैं गाएं बैसमेन यहां याक ज़्यादा रखते हैं अब यहां से निकल के पहुचेंगे खलसार चोग उसके बाद पैना में इक जाएंगे टाइम हो गया पांच बजगे हैं पोजिस करेंगे जल् है यह से गोंपा है साइड में घलसार चोग पर बना रखे हैं जासे हम अम्हारे या वह अपले परोजुणों की एक्ते लगा देते हैं चोटी मंदिर बना देते हैं उसी प्रकारी घलसार चोग इसके आम लेफ साइड से ले जाएंगे तर पहुँच जाएंगे तुर्टु विलेज उंदर दिश्टिक और ये पैट्रॉल पंप पैट्रॉल डलवाते हैं फिर यहां से निकलते हैं दुबारा यहीं डलवाएंगे कल पैंगों लेक जाते वक्त आज टे लेंगे पैनामिक अब ये राइट साइड में पहुँच जाते सिद्धा तुर्टु विलेज और उंदर दिश्टिक की तरफ और लेफ साइड में यहां से जाएंगे तो पहुचेंगे और फिर आएगा अपना पैनामिक, सेमूर विलेज के बाद आएगा टाइगर विलेज फिर पैनामिक, और जो नुबरा के राजा थे, उनका पैलेश भी पताए, आन्जम थिंग ठंग पैलेश के नाम से, टाइम कल देखेंगे, पैनामिक पहुच गया, हम ताइम हो गया, नो, पहुचते पहुचते, और यहार रूम बुक करवा रखा, ताभी ने पता करने गया, कि इदर है, फोन कर दिया, उनके पास, और यह गाओं का मंदर पैनामिक का, अब जल्दी से, पहुचते रूम पे, और फिर आपको रूम दिखाएंगे सुबह में, मोर्निंग होगी है, अमारा सुब्रा का रूम कुछ ऐसा न जा रहा है, समान भिक्रा पड़ा सारा रात में लेटा पहुचते थे, यहां दो रूम लेने पड़े, और रूम जो अपने पुराने गरों में जैसे फट्टी के, छोटी टोगा फट्टी का मकान हो थे, उस तरह लकडी का दे रखी पूरी छत, और जो दिवार है, इसकी दिवार भी बहुत मोटी है, कम से हम से त्राठा राइंच की होगी, और सामने जो इसका व्यू है, वो मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ, हॉम स्टे यह, हॉम स्टे लिया था हमने यह, पैनामिग में, विने बुर्ष कर रहा है, एम अंसरा व्यूटे नहीं है, यह इनका पारक है, एक चीज और यहां देखने को मिली, हर मकान में पारक है, और जो शेव के पेड़ तो हर एक, हर गाउं में, हर मकान में है, बाग भी है, और शेव भी बहुत साही लगी हुए, एक पेड़ पे, चोटे चोटे पेड़ है, ज़्यादा बड़े पेड़ भी नहीं है, और टाइम हुआ है, सुर्य देवा पाड़ों पे परकट हुए है, और गुलाब के फूल, सुन्दर, वाइट भी है, और आज पहुचेंगे, पैंगॉंग लेक, यहाँ से फटा फटा रेड़ी उत्ते हैं, और फिर पहुचेंगे पैंगॉंग लेक, अब भी रेड़ी करते हैं समान को, पहले आप पारक अच्छी तरह देखें, सेव अगरा, अब यशी इपते यार उत्ते दो महिने और लग जाएंगे, आजो पता किया, अब चोटा साइज है, और खटा से शेव में मिठास नहीं आई है, तकरिब दो महिने बाद मिठास आजए, वरफ गिर जाएगी यहाँ, दो-तिन महिने में, गुलाब के फूल, और यह जो गुलाब की बेल पहली बार देखें, शेव का पेड़ और गुलाब की बेल, शोक है यहाँ, लोगों ने पुपारग बुणा के अच्छी तरह रहनेगा, हर गर में पेड़ मिलेंगे आपको, यहाँ पर नुबरा वैली के रास्ते पहुचा जा सकता है, और लास्ट में होट सलपर सप्रिंग नाम का पाणी निकलता जर्णा है, गरम पाणी का कुंडा है, जहाँ पर रात में हम आके नोजे क्रीव, शरीर में ठकान थी, यहाँ आने बाद फिर बैग वारा पोटल रखके फिर उपर की तरफ है, यहाँ से एक किलो मिट्र उपर पाड़ों में, वहाँ जा के शाम को गरम पाणी मनाए, जब ठकानू उत्री जब आ के यहाँ रेष्ट किया, और यहाँ अपनी रुस्तम, चैन, लुबरीकेंट वगरा सब की कर दिया है, अब यहाँ से निकल तो गरम पाणी जो होट सल पर सप्रिंग नाम से जाना जाता है, वहाँ तक सनान जुरूर करके जाना, यहाँ आने का में मकसद वही था